नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो जैसा कि आप सभी को पता है, अभी जो आपकी क्लासेस चल रही है वो rajasthan high court group D exam 2020 के लिए आपकी क्लासेस वो कंटिन्यू चल रही है। तो आज जो आपकी क्लास होगी वो राजस्थान हाई कोर्ट चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी एग्जाम 2020 के लिए आपकी English Grammar की क्लास होगी और इसमें हम रोजाना की भांति 25 क्वेश्चन करेंगे और ये 25 क्वेश्चन है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आपको इन क्वेश्चन को अच्छी तरह से क्या ध्यान से लगाना है, अच्छी तरह से इनको आपको याद रखना है और बार-बार क्या प्रैक्टिस सेट लगाते रहे ताकि आपकी तैयारी वो एक अच्छे लेवल तक हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस modal paper को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को गुड मॉर्निंग, राम राम। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आपको बताना है fireman who battled the fire reported that is space under control after 40 minute. तो आपको इसमें टेंस के अकॉर्डिंग वर्ब भरनी है, यानी ऑप्शन चूज करना है कौन सा इसमें राइट होगा। तो जल्दी जल्दी करेंगे, टाइम बिल्कुल कम है और जितना जल्दी हो सके आपको आंसर अपना नोट डाउन कर लेना है। क्या आ जाएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा, वाज ब्रोट आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी जिसने भी किया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, he knows how to treat space lady. तो आपको इसमें आर्टिकल से संबंधित क्वेश्चन है, बताइए कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से। क्या आएगा चार ऑप्शन में से? He knows how to treat space lady. तो चार ऑप्शन में से अगर बात करें तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी ए आ जाएगा। He knows how to treat a lady, option number A जिसने भी किया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, एंटोनिम्स ऑफ अपॉर्चुनिस्ट, यानी आपको अपॉर्चुनिस्ट का बताना है, अपॉर्चुनिस्ट का बताना है आपको एंटोनिम्स, यानी अपोजिट मीनिंग वाला वर्ड, वर्ड वाला मीनिंग बताना है कौन सा आ जाएगा। अपोजिट मीनिंग बताइए कौन सा आएगा अपॉर्चुनिस्ट का। तो चार ऑप्शन में से कौन सा आ जाएगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा मैन ऑफ प्रिंसिपल, ऑप्शन क्या आ जाएगा इसमें बी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि it is a chemical process in which solid material is separated from a liquid. तो आपको इसमें वन वर्ड बताना है, बताइए कौन सा आएगा। वन वर्ड बताइए कौन सा आ जाएगा चार ऑप्शन में से। तो इसमें अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आ जाएगा आपका प्रेसिपिटेशन। क्या आ जाएगा इसमें? प्रेसिपिटेशन आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अगर आपने किया तो आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, सिनोनिम्स ऑफ क्राइप्टिक, यानी आपको क्राइप्टिक का सेम मीनिंग वाला वर्ड बताना है कौन सा आएगा, बताइए कौन सा आ जाएगा क्राइप्टिक का सिनोनिम्स बताना आपको क्या आएगा इसमें चार ऑप्शन में से।
तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा तो इसमें आ जाएगा प्रीसाइज, ऑप्शन नंबर क्या आएगा इसमें डी अगर आपने किया तो आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका I space to leave the room, active to passive में आपको कन्वर्ट करना बताइए क्या आ जाएगा चार ऑप्शन में से। I space to leave the room, चार ऑप्शन में से बताइए active to passive, active to passive से संबंधित आपका क्वेश्चन है, इसमें आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। आज कई बार ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं तो आपको ऐसे क्वेश्चन भी क्या है आने चाहिए। तो क्या आ जाएगा इसमें आपका सही जवाब? इसमें अगर बात करें सही जवाब की, इसमें आ जाएगा was told, option number C, I was told to leave the room, option number C अगर आपने किया तो बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका he has fallen out with the girl he wanted to marry, तो आपको इसमें बताना है जो बोल्ड अक्षर दे रखा है इसकी जगह आपको इंप्रूवमेंट बताना है, अगर होता है तो ऑप्शन नंबर आपको पहले तीन ऑप्शन में से चूज करना है, अगर नहीं होता तो आपको ऑप्शन नंबर डी चूज करना है। तो बताइए कौन सा आ जाएगा चार ऑप्शन में से? तो फॉल, फॉल इन आउट दे रखा आपको, इसमें आ जाएगा fall in love, option number क्या आ जाएगा इसमें बी। नेक्स्ट क्या आपका एंटोनिम्स ऑफ ट्रेड्यूस, यानी आपको ट्रेड्यूस का एंटोनिम्स बताना, चार ऑप्शन में से क्या आएगा? ट्रेड्यूस का एंटोनिम्स बताइए चार ऑप्शन में से कौन सा आ जाएगा सही जवाब? तो कौन सा आ जाएगा इसमें, जो भी आपको सही लगता है वो आपको नोट डाउन कर लेना है। तो इसमें आएगा स्टॉक्स, ऑप्शन नंबर डी अगर आपने किया तो आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका Shyam said you are not listening to me, direct to indirect में आपको चेंज करना है, बताइए क्या आएगा इसमें। Shyam said you are not listening to me, चारों ऑप्शन में से आपको डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट में चेंज करके बताना है क्या आ जाएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा Shyam said that I was not listening to her, option number क्या आ जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर इसमें आ जाएगा श्यामा था, यहाँ पे श्याम नहीं था, ध्यान रखना ये मिस प्रिंटिंग है, श्यामा था, तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या आपका what would you like for space breakfast, तो आपको इसमें आर्टिकल से संबंधित क्वेश्चन बताइए क्या आएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से, तो इसमें कौन सा आर्टिकल आ जाएगा चारों ऑप्शन में से, ये आपको बताना है कि कौन सा आर्टिकल आएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा आपका, ये बिल्कुल सही है, what, what would you like for breakfast, इसमें नो आर्टिकल आएगा, ऑप्शन नंबर डी अगर आपने किया तो बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका सिनोनिम्स ऑफ डेप्लेट, यानी आपको डेप्लेट का सिनोनिम्स बताना है चार ऑप्शन में से, डेप्लेट का सेम मीनिंग वाला वर्ड बताइए चार ऑप्शन में से कौन सा आएगा, क्या आएगा चार ऑप्शन में से।
तो इसमें आ जाएगा to exhaust, option number C आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, although you examine it carefully you will notice some flaws. तो आपको जो ऑल्दो दे रखा है इसकी जगह आपको इंप्रूवमेंट बताना है। अगर वाक्य में कोई इंप्रूवमेंट होता है तो आपको पहले ऑप्शन नंबर तीन चूज में से तीन में से एक चूज करना है, अदरवाइज आपको ऑप्शन नंबर डी चूज करना है। बताइए कौन सा आ जाएगा चार ऑप्शन में से। Although you examine it carefully you will notice some flaws, तो इसमें आ जाएगा आपका इफ आ जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसमें, ऑल्दो जगह इफ आएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, the ocean space dry, active to passive वाला क्वेश्चन आपका फिर से है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। द ओशियन स्पेस ड्राई, चार ऑप्शन में बताइए क्या आ जाएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा can not be pumped, option number क्या आ जाएगा इसमें, बी आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, a block of some on which a column और स्टैचू स्टैंड्स, आपको वन वर्ड बताना है इसमें। A block of some on which a column और स्टेट स्टेच्यू स्टैंड, बताइए क्या आ जाएगा चार ऑप्शन में से, वन वर्ड बताइए। तो इसमें आ जाएगा प्लिंथ, ऑप्शन नंबर सी अगर आपने किया तो आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, there has been a landslide you space be careful while driving there. तो इसमें आपको क्या बताना है, इसमें आपको मॉडल फिलअप करना है, यानी मॉडल से संबंधित आपका क्वेश्चन बताइए कौन सा मॉडल सुटेबल होगा इसमें। There has been a landslide, sorry landslide you space be careful while driving there, तो इसमें आ जाएगा आपका मस्ट आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, Mary ask for you are you okay Harry, direct to indirect वाला क्वेश्चन है, बताइए क्या आएगा इसमें। Mary ask are you okay Harry, बताइए चार ऑप्शन में से कौन सा आ जाएगा इसमें, कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, जो भी आपको सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। तो कौन सा आएगा इसमें, जो भी आपको सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। तो इसमें आ जाएगा आपका Mary ask if Harry was okay, option number क्या आ जाएगा इसमें, ए बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, she space the first prize in the competition, active to passive वाला क्वेश्चन आपके सामने फिर हाजिर है, बताइए कौन सा आएगा इसमें, कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से।
She space the first prize in the competition, तो इसमें आ जाएगा आपका वोन, ऑप्शन नंबर ए, जिसने भी किया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, I needed, I need not borrow your book any more because I have bought mine own. तो आपको इसमें करेक्शन बताना है, क्या करेक्शन होगा इसमें, अगर नहीं होगा तो आपको ऑप्शन नंबर डी चूज करना है, अदरवाइज आपको फर्स्ट थ्री ऑप्शन दे रखे उनमें से कोई एक चूज करना है। बताइए क्या आ जाएगा इसमें, तो इसमें आ जाएगा I have bought my own, option number क्या आ जाएगा इसमें, ए आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्या आपका, in future famous singer space to perform at charity concerts. तो बताइए इसमें क्या आएगा चार ऑप्शन में से, टेंस के अनुसार इसमें वर्ब की फॉर्म भरनी है, क्या आ जाएगा चार ऑप्शन में से, तो इसमें आ जाएगा will be invited, option number क्या आएगा बी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्या आपका, एंटोनिम्स ऑफ कैटेगरिकल, यानी आपको कैटेगरिकल का बताना है एंटोनिम्स, यानी अपोजिट वर्ड बताना है, कौन सा आ जाएगा इसमें, कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से, तो इसमें आ जाएगा क्वालिफाइड, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, the fact of being difficult to see through, the fact of being difficult to see through, चारों ऑप्शन में से वन वर्ड बताना है आपको, चारों ऑप्शन में से कौन सा आएगा, जो भी आपको सही लगता है उसको नोट डाउन कर लेना है। तो इसमें आ जाएगा टू स्पेसिफिक, क्या आएगा इसमें, तो इसमें आ जाएगा opacity, opacity option number A में दे रखा आपको बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, सिनोनिम्स ऑफ प्लेकेट, यानी आपको प्लेकेट का बताना है सिनोनिम्स, सेम मीनिंग वाला वर्ड बताइए, चार ऑप्शन में से कौन सा आएगा सिनोनिम्स ऑफ प्लेकेट, तो चार ऑप्शन में से कौन सा आ जाएगा इसमें, to pacify, option number C आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्या आपका, what is the feminine of earl, यानी आपको एरल का आपको फेमिनाइन बताना है, जेंडर से संबंधित आपका क्वेश्चन बताइए क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा इसका, इरल का फेमिनाइन क्या आ जाएगा इसमें, काउंटेंस, ऑप्शन नंबर ए जिसने किया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, amongst the three brother Aditya is space, इसमें आपको एडजेक्टिव से संबंधित क्वेश्चन आपका बताइए क्या आएगा इसमें, amongst the three brothers Aditya is the, चारों ऑप्शन में से आपको एडजेक्टिव से संबंधित क्वेश्चन है वो आपको बताना है, क्या आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर सी टॉलेस्ट आ जाएगा, यानी टैलेस्ट ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, the student student space to leave, uh, the building immediately, चारों ऑप्शन में से आपको क्या है वर्ब के अकॉर्डिंग, टेंस के अकॉर्डिंग वर्ब नहीं, सॉरी इसमें बताइए क्या आएगा चार ऑप्शन में से, तो इसमें आ जाएगा have been ordered, option number D. अगर आपने किया तो आपका बिल्कुल सही जवाब। तो ये तो था आपका आज का English Grammar का एक ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट जिसमें हमने 25 क्वेश्चन किए हैं। अब आपको बताना है कि इन 25 में से आपके कितने नंबर आए। आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपको एक इधर बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर लेना, ताकि जब भी कोई नई जानकारी या फिर क्लास डाले जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या है वो ज्वाइन कर सको। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।